महाभारत का युद्ध बड़ा है या रामायण, राम और रावण का युद्ध बड़ा है? दोनों ही युद्ध अट्ठारह अट्ठारह दिन चले। राम और रावण का युद्ध भी अट्ठारह दिन तक चला और कौरव और पांडवों का युद्ध भी अट्ठारह दिन तक चला। यदि दिनों की बात करें तो दिन तो सेम सेम अट्ठारह अट्ठारह दिन चला दोनों युद्ध, पर शक्ति की बात करें तो महाभारत के युद्ध में तो भगवान कृष्ण को अस्त्र शस्त्र उठाने की जरूरत ही नहीं पड़ी। मतलब महाभारत के युद्ध में कोई बहुत बड़े बड़े योद्धा नहीं थे। जितने बड़े योद्धा राम रावण के युद्ध, राम जी तो स्वयं राम थे भगवान, रावण कम नहीं था। रावण की टक्कर का महाभारत में कोई नहीं था। मेघनाथ की टक्कर का महाभारत में कोई नहीं था, हैं। और रावण के भैया कुंभकर्ण की टक्कर का महाभारत में कोई नहीं था। तो बल की दृष्टि में तो राम रावण का युद्ध ज्यादा बलवान लोगों का युद्ध था। और महाभारत का युद्ध तो दुर्योधन, शकुनी, पितामह भीष्म सब दिग्गज थे, अद्वितीय योद्धा थे, पर रावण जैसे इनमें से कोई नहीं था। बल की बात कर रहा हूं मैं, बल मेघनाथ जैसा किसी के पास नहीं था। तो अपनी अपनी जगह सब बढ़िया हैं, सब ठीक हैं, पर ज़्यादा अब देखो पूरे महाभारत में एक भी ब्रह्मास्त्र नहीं चला। संपूर्ण महाभारत का युद्ध हो गया, एक बार भी ब्रह्मास्त्र का प्रयोग नहीं हुआ। वो तो बाद में अर्जुन को मारने के लिए अश्वत्थामा ने ब्रह्मास्त्र चलाया और परीक्षित को मारने के लिए भी अश्वत्थामा ने ही ब्रह्मास्त्र। महाभारत के युद्ध में एक भी ब्रह्मास्त्र नहीं चला। सुदर्शनास्त्र तो चला एक बार, वो भी एक बार गुस्सा आया तो उसने धृत अश्वत्थामा ने चलाया। परंतु ये सारे ब्रह्मास्त्र इत्यादि तो राम रावण के युद्ध में कई बार चले, कई बार इनका प्रयोग किया गया। तो ये ज़्यादा बलशाली थे, कई बार प्रयोग किया गया, फिर भी बाल विवाह। हनुमान जी उस युद्ध में तो हनुमान जी भी थे राम रावण के युद्ध में। हनुमान जी की बराबरी का कौन था यहाँ पर महाभारत में? कोई नहीं था। तो दिन के हिसाब से देखें तो अट्ठारह अट्ठारह दिन दोनों के थे, पर पराक्रम के हिसाब से तो राम रावण का युद्ध श्रेष्ठ था, पराक्रम के हिसाब से। और वो पूरा युद्ध धर्म युद्ध था राम और रावण का। ये भी धर्म युद्ध है। कुछ चीजें समान हैं, कुछ चीजें, मैं बल की बात करूं तो बल पराक्रम राम रावण के युद्ध में अधिक था।